दुनिया का सबसे मुश्किल काम कौन सा है आप जानते हो? किसी के चेहरे पे हंसी लेकर आना, स्माइल। और इस काम को एकदम आसान बनाया है अपने कपिल पाजी ने। एक जमाना था इनका, टीवी पे लोग इंतजार करते थे पूरे हफ्ते द kapil sharma show का। अब रियल लाइफ में जिस बंदे ने हंसाया, क्या वो किसी सीरियस फिल्म का हीरो बन सकता है? सवाल थोड़ा टेढ़ा है, लेकिन जवाब तो पूरा भूल भुलैया। zwigato इस फिल्म का शोर बहुत हो रहा है कुछ टाइम से। रीजन, kapil sharma Bollywood को चैलेंज करने वाले थे। अरे भाई, 10-15 साल से कुछ एक्टर्स फिल्में कर रहे हैं और लोग आज तक उनको सीरियसली नहीं लेते। ऐसे में आज के टाइम पे बॉलीवुड में एंट्री मारना, जब बड़े-बड़े सुपरस्टार्स फेल हो रहे हैं, हिम्मत चाहिए थी बॉस, और kapil sharma ने सबसे बड़ा रिस्क लिया अपने करियर का। बेवकूफी या फिर जादू होगा, रिजल्ट क्या निकला सब बताऊंगी आपको। कहानी एक डिलीवरी बॉय की है जो लोगों की प्लेट तक खाना और चेहरों पे हंसी लेकर आता है। आधे घंटे में जिंदगी के सारे टेंशन भुलाने वाला खाना आपके घर आ जाएगा, बस फोन उठाओ, ऑर्डर मारो। लेकिन कभी सोचा किसी जिन की तरह हमारी हर ख्वाहिश पूरी करने वाला ये डिलीवरी बॉय बेचारा ये कहीं किसी चिराग में कैद तो नहीं है? अरे साहब, इसकी जिंदगी किसी चिराग से कम थोड़ी है। पांच मिनट खाना लेट तो सैलरी गायब, सैलरी नहीं तो बीवी बच्चे परेशान, फैमिली का टेंशन तो घर पे खाना कौन बनाएगा। तो मतलब खुद अपने डिलीवरी बॉय को खाने की डिलीवरी चाहिए, पैसा कौन देगा, सैलरी तो कट गई ना। आप क्रोनोलॉजी समझे या नहीं? बस यही साइकिल है जो पचास साल तक घूमेगी, उसके बाद मौत और चिराग की कैद से छुटकारा। लेकिन अपना हीरो हार नहीं मानता। इनका मिशन है हर दिन दस डिलीवरी करना और खूब सारा पैसा छापना। क्या सोच रहे हैं, हीरो है तो विलन भी होगा? अरे है ना, एक दो नहीं बहुत सारे। कौन? मैं और आप कस्टमर। और इनमें से किसी एक ने लो रेटिंग मार के बेचारे अपने डिलीवरी बॉय के सारे सपने तोड़ डाले हैं। अब इस जिन को कोई याद नहीं करेगा और चिराग से कभी बाहर नहीं निकलेगा। सैड एंडिंग, हैप्पी एंडिंग, मुझसे क्या पूछ रहे हो, फिल्म देखो खुद पता लगाओ। देखो बॉस, zwigato जैसी फिल्मों का कॉन्सेप्ट है बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग, क्योंकि इस सब्जेक्ट पर ज्यादा सिनेमा बना नहीं है अपनी फिल्म इंडस्ट्री में। एक तो ये डिलीवरी बॉय वाली कहानी काफी रियल रियल लगती है, क्योंकि ये हमारी जिंदगी का हिस्सा है, कोई इमेजिनेशन वाला कैरेक्टर नहीं है। हमेशा ऑर्डर लेते वक्त हम इस साइड खड़े होते हैं, लेकिन ये फिल्म हमें दूसरी तरफ ले जाएगी। सोच तो बहुत बढ़िया है इस फिल्म को बनाने के पीछे, लेकिन अफसोस फिल्म दिखाने का तरीका उतना मजेदार है नहीं। कड़वा तो है बट बहुत सच तो बोलना पड़ेगा ना, फिल्म एज टोटल काम नहीं करने वाली, सॉरी। सोचो कभी-कभी तीन घंटे हम लोग थिएटर में बैठते हैं और पता ही नहीं चलता फिल्म कब शुरू हुई और कितनी जल्दी खत्म भी हो गई। zwigato का केस एकदम उल्टा है, पूरे नब्बे मिनट आप जब फिल्म देखोगे एक एक सेकंड गुजारने का एहसास होगा, क्योंकि फिल्म उतनी इंटरेस्टिंग नहीं लगेगी आपको, ये आपके दिमाग को पकड़ नहीं पाएगी। ऐसा लगेगा जो स्क्रीन पे देख रहे हो उसमें नया क्या है। कॉमन मैन की स्ट्रगल सबसे ज्यादा इजी टॉपिक है अपने इंडियन सिनेमा में, उसको मिस्ट्री की शक्ल देना बहुत मुश्किल काम है। ऐसे में फिल्म को सिर्फ दो चीजें बचा सकती हैं, पहला तो कहानी जो अनफॉर्चुनेटली इस फिल्म में काफी मामूली है, और दूसरा कमाल कर सकती थी राइटिंग। डायलॉग्स वगैरह ऐसे होते जो इमोशनल कर देते ऑडियंस को, तो कनेक्शन अपने आप बन जाता, लेकिन नहीं। kapil sharma इकलौती हाईलाइट है इस पूरे डेढ़ घंटे की जो आप इस फिल्म पे खर्च करने वाले हो। उनकी एक्टिंग स्किल्स सच में कमाल की हैं, बॉलीवुड को सावधान हो जाना चाहिए गुरु।
कॉमेडी तो इनके खून में भरी है, लेकिन ये सीरियस रोल को इतनी आसानी से पुल ऑफ करना, ये बंदा लंबी रेस का घोड़ा साबित हो सकता है। उनकी जो पहली फिल्म देखी थी मैंने, किस किस को प्यार करूं, और अब ये zwigato, दोनों में जमीन आसमान का फर्क है, तरक्की हो रही है, कॉन्ग्रेचुलेशंस। वैसे Shahana Goswami, ये नाम लिख लो आप अपने दिमाग में, क्योंकि काम ये कम करती हैं लेकिन हर जगह कैरेक्टर्स याद रह जाएंगे, ऐसी परफॉर्मेंस देती हैं। तो भैया मेरी तरफ से zwigato को मिलेंगे पांच में से दो स्टार्स। पहला तो कॉन्सेप्ट बढ़िया सोचा, एकदम हटके डिफरेंट, जरूरत है बॉलीवुड को ओरिजिनल माल की। दूसरा कपिल पाजी छा गए, सिर्फ कॉमेडियन मत बोलना, आज से एक्टर भी बोल सकते हो, ये कमाया है इन्होंने। नेगेटिव्स में पहला तो कमजोर डायरेक्शन, Nandita Das जैसा नाम लेकिन काम उसका एकदम उल्टा। मंटो बनाई है इन्होंने, one of the best film Indian cinema की, लेकिन इस नई वाली को मैं भूलना चाहूंगी, सॉरी। दूसरा मामूली कहानी, कॉमन मैन की कॉमन स्टोरी, नथिंग न्यू। तीसरा कटेगा फिल्म का अनसेटिस्फैक्ट्री क्लाइमैक्स, ऐसा महसूस हुआ फिल्म को देखने का कोई रिजल्ट ही नहीं निकला। सच बोलूं अगर ये फिल्म थिएटर्स की जगह ओटीटी पे आती ना तो पक्का पब्लिक इसको दोनों हाथों से लपक लेती और कपिल को तालियां जरूर मिलती। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.